हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे nem raj sunda book free lecture series के टॉपिक soil science के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे soil science रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। Kankar nodules are mostly found in, Kankar nodules mostly कौन सी सॉइल में पाए जाते हैं? रेड सॉइल में। रेड सॉइल के अलावा ये एलुवियल सॉइल, भांगर सॉइल में भी पाए जाते हैं, लेकिन मोस्टली रेड सॉइल में पाए जाते हैं। Process of moving out of sesquioxide from soil is known as, जो सेस्क्यू ऑक्साइड होते हैं उनके मूविंग की प्रोसेस को बोलते हैं पोडजोलाइजेशन। सेस्क्यू ऑक्साइड क्या होते हैं? ये एल्यूमिनियम के ऑक्साइड होते हैं। Process of mixing of soil is known as, soil के मिक्सिंग की प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Pedoturbation. Soil having more than 20% organic matter known as, वह सॉइल जिसमें 20% से अधिक मात्रा में ऑर्गेनिक मैटर पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? Organic soil. इंडिया की जो सॉइल है उसमें ऑर्गेनिक मैटर कितना पाया जाता है? 0.05% से भी कम। Law of minimum was proposed by, जो लॉ ऑफ मिनिमम है वो जेवी लिबिग के द्वारा दिया गया था 1840 में। O horizon is absent in which soil, जो ओ ओरिजन है वो एरेबल सॉइल में एब्सेंट होता है और ये प्रेजेंट होता है वर्जिन या फिर फॉरेस्ट सॉइल में। अब बात करते हैं top most mineral horizon is, तो टॉप मोस्ट मिनरल होरिजन कौन सा है? ए होरिजन। ऐसे होरिजन कौन सा सबसे पहले आता है? ओ होरिजन आता है, लेकिन मिनरल होरिजन में सबसे पहले आता है A horizon. Diameter of clay particle is, clay particle का डायमीटर होता है लेस देन 0.002 M M. Soil structure which is best for cultivation is, वो कौन सा सॉइल स्ट्रक्चर है जो क्रॉप के कल्टीवेशन के लिए बेस्ट होता है? तो क्रम्बी स्ट्रक्चर। सॉइल को बहुत सारे, अ, स्ट्रक्चर में, अ, क्लासीफाई किया गया है, लेकिन जो क्रम्बी और ग्रेनुलर सॉइल स्ट्रक्चर होता है वो सॉइल के कल्टीवेशन के लिए बेस्ट होता है, क्योंकि यहाँ जो पोर स्पेस होती है वो हाई होती है। Particle density of most of the soil is, most of the soil की जो पार्टिकल डेंसिटी है वो 2.65 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर होती है और जनरल सॉइल की जो बल्क डेंसिटी 1.33 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर है। जो बल्क डेंसिटी और पार्टिकल डेंसिटी का हाफ होती है। Total pore space highest in, total pore space highest पाए जाते हैं क्ले सॉइल में। Kaolinite is a type of mineral, जो केओलिनाइट है one is to one non expanding type का मिनरल होता है। Montmorillonite two is to one expanding type का मिनरल है। Vermiculite two is to one limited expanding type mineral है और chlorite two is to one is to one type का मिनरल है। Recently developed soil found from soil which order that has no diagnostic horizon, वो कौन सी सॉइल है जो अभी अभी डेवलप हुई है उसमें कोई भी डायग्नोस्टिक होरिजन नहीं है, वो है सो एंटीसोल। एंटीसोल के अंदर कौन सी सॉइल आती है? एलुवियल सॉइल। एलुवियल सॉइल जो है अभी अभी बनी हुई सॉइल है, फ्रेश सॉइल है ये, और इसमें डायग्नोस्टिक होरिजन नहीं पाए जाते। Black cotton soil are found in, black cotton soil जिसे रोगर सॉइल भी कहा जाता है, ये मोस्टली पाई जाती है महाराष्ट्र में, फिर मध्य प्रदेश में। Weight of furrow slice of soil is, Floor of rice का जो वेट होता है वो होता है two point two five into ten to the power six kilogram per hectare. 1 centimetre of surface soil over 1 hectare of land weight is 150 ton. Permissible soil loss by water is, soil loss जो वाटर के द्वारा होता है उसकी परमिसिबल लिमिट कितनी होती है, 12 टन पर हेक्टेयर। मतलब अगर 12 टन पर हेक्टेयर सॉइल का लॉस हो रहा है तो वो कोई भी, अ, हानिकारक नहीं है क्योंकि इतनी सॉइल वापस बन जाती है, लेकिन इससे ज़्यादा अगर हो रहा है तो वो नुकसानदायक है। इंडिया की जो सॉइल है वहाँ पे लगभग 16 ton per hectare soil loss हो जाता है। Chief constitute of sandy fraction is, sandy fraction का चीफ कंस्टिट्यूट है quartz. Most dominant mineral on the earth crust is, earth crust में पाया जाने वाला सबसे ज़्यादा डोमिनेंट मिनरल है फेलस्पार, ये 48% पाया जाता है। इसके बाद क्वार्ट्ज पाया जाता है 36% और माइका होता है 10%। Which pulse crop does not fix nitrogen from the atmosphere, जो नाइट्रोजन, अ, का फिक्सेशन है वो रा-, जो पल्स क्रॉप है सभी नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती है, लेकिन राजमा एक ऐसी पल्स क्रॉप है जो नाइट्रोजन का फिक्सेशन नहीं करती है। First manufactured fertiliser in India, first manufactured fertiliser है SSP, single super phosphate. Classification of soil by ICAR in, ICAR के द्वारा सॉइल को 8 ग्रुप में क्लासिफाई किया गया है। The adverse effect of salinity on plant is due to increased, जो सेलिनिटी में एडवर्स इफेक्ट होता है प्लांट का वो होता है ऑस्मोटिक प्रेशर की वजह से। Apical bud dominance is caused by which hormone, apical bud dominance जो होता है वो ऑक्सिन हार्मोन की वजह से होता है। एपिकल बड डोमिनेंस मतलब क्या कि जो प्लांट है उसकी लगातार हाइट बढ़ती रहेगी, वहाँ पे क्या होता है एपिकल बड पे ऑक्सिन हार्मोन प्रेजेंट होता है, उसकी वजह से क्या प्लांट लगातार हाइट कर, बढ़ती रहती है उसकी। The crop which absorb the nitrogen in ammoniacal form directly are, वह कौन कौन सी क्रॉप है जो नाइट्रोजन को अमोनिकल फॉर्म में लेती है, तो वह है पेडी और पोटेटो। पेडी और पोटेटो ये दो ऐसी क्रॉप है जो नाइट्रोजन को अमोनिकल फॉर्म में लेती है, बाकी जो मोस्टली क्रॉप है वो सब नाइट्रेट फॉर्म में नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करती है। In rice ammoniacal fertiliser should be applied in, rice में जो अमोनिकल फर्टिलाइजर दिया जाता है वो रेड्यूस जोन में दिया जाता है और नाइट्रेट फर्टिलाइजर जो भी होते हैं वो ऑक्सीडाइज जोन में दिया जाते हैं। ऑक्सीडाइज जोन में क्या होता है कि यहाँ पे ऑक्सीजन रहती है, वाटर रहता है, जिसके कारण क्या पे लीचिंग हो जाती है, इसलिए जो अमोनिकल फर्टिलाइजर है लीचिंग के लॉस को रोकने के लिए उन्हें रेड्यूस जोन में दिया जाता है। Major source of nitrogen absorption by plant is nitrate form, जो मेजर क्रॉप है वो नाइट्रेट फॉर्म में नाइट्रोजन को लेती है, लेकिन जो अपनी राइस है वो इसे अमोनिकल फॉर्म में लेती है। ये अपन क्या करते हैं कि जो लीचिंग के द्वारा लॉस होता है उसको कम करने के लिए इसको अमोनिकल फॉर्म में नाइट्रोजन दिया जाता है। Pascal is the SI unit of, pascal SI unit है प्रेशर की। Smallest volume of soil is called as, जो सॉइल का स्मॉलेस्ट वॉल्यूम होता है उसको बोलते हैं pedon.
Most of the exchange of gases in soil is due to, जो गैसेस है उनका विनिमय होता है डिफ्यूजन के द्वारा। In addition of organic matter bulk density decrease. अगर ऑर्गेनिक मैटर ऐड करेंगे सॉइल में तो जो बल्क डेंसिटी है वो डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि पोरोसिटी बढ़ जाएगी तो बल्क डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। In red soil the dominant clay mineral is, red soil में डोमिनेंट क्ले मिनरल है kaolinite. Red soil are red in colour due to presence of, जो रेड सॉइल है उसका रेड कलर होता है आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस की वजह से। ब्लैक सॉइल बेस्ट सुटेबल होती है ड्राई लैंड एग्रीकल्चर के लिए, जहाँ पर बारिश कम होती है वहाँ के लिए ब्लैक सॉइल अच्छी सुटेबल होती है, क्योंकि ब्लैक सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी होती है। In black soil the dominant clay mineral is, black soil का जो डोमिनेंट क्ले मिनरल है वो मॉन्टमोलिलोनाइट पाया जाता है। Black cotton soil are deficient in, जो ब्लैक कॉटन सॉइल है वो नाइट्रोजन और ऑर्गेनिक मैटर की उसमें डेफिशिएंसी पाई जाती है। Azolla is widely used as the bio fertiliser in, जो एजोला है उसमें कौन सा बायो फर्टिलाइजर यूज किया जाता है? एजोला जो बायो फर्टिलाइजर है उसको मेनली यूज किया जाता है राइस क्रॉप में। Soil particle less than 0.001 M M diameter है, जो वह सॉइल पार्टिकल जिसका डायमीटर 0.001 एम एम से भी कम होता है वो है colloidal property. The term colloidal was given by, जो टर्म कोलाइडल है वो किसके द्वारा दिया गया था? ग्राहम के द्वारा 1861 में। Formula of baking soda, baking soda का फॉर्मूला है N H C O three, caustic soda का है N A O H. U S first, U S A first country है जिसने जीरो टिलेज इंट्रोड्यूस किया था। Urea is in the presence of enzyme urease converted into, urease enzyme के प्रेजेंट में यूरिया कन्वर्ट हो जाता है अमोनियम कार्बामेट में। Electric conductivity is used in express, जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ईसी है वो सोइल की सेलिनिटी को एक्सप्रेस करती है। पोलन जो वीट है उसमें पोलन स्टडी हो जाती है बोरॉन की डेफिशिएंसी की वजह से। Blast element are aluminium and silicon. In which state red soil are dominant, वो कौन सा स्टेट है जिसमें रेड सॉइल डोमिनेंट है? सबसे ज़्यादा रेड सॉइल पाई जाती है तमिलनाडु में। लेटराइटिक सॉइल डोमिनेंट है कर्नाटका और केरला में। Organic matter content in Indian soil is generally, generally जो इंडियन सॉइल है उसमें organic matter less than 0.5% होता है। मोस्ट आउटस्टैंडिंग ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स कौन सी है? सन है, Crotalaria juncea. Wood is mainly decompose by, लकड़ी है वो मेनली डिकम्पोज होती है एक्टिनोमाइसिटीज के द्वारा। Nif gene responsible for nitrogen fixation. Population of actinomycetes higher in, जो एक्टिनोमाइसिटीज है उसकी पॉपुलेशन पाई जाती है एल्कलाइन सॉइल में। अगर पीएच 7 से ज़्यादा है तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन होगी वो एक्टिनोमाइसिटीज की होगी।
Fine texture soil are more sensitive to, जो फाइन टेक्सचर सॉइल है वो मोर सेंसिटिव होती है वाटर इरोजन के लिए, कि बारीक बारीक सॉइल होगी तो वो आसानी से बहकर चली जाएगी, इसलिए वो ज़्यादा सेंसिटिव है। The soil which are most suitable for the most of the crop are, most of the crop के लिए कौन सी सॉइल सुटेबल होती है? सैंडी लोम, लोम सॉइल सबसे बेस्ट होती है। Rice can tolerate very low level even complete absence of oxygen in the soil. Desired side of soil sample for soil testing, soil testing जो हम करते हैं लेबोरेटरी में ले जाकर सॉइल का टेस्ट, उसके लिए कितना सैंपल आवश्यक होता है? तो पॉइंट फाइव टू वन के जी, मतलब 500 ग्राम से एक किलोग्राम, अ, 500 ग्राम से 1 किलोग्राम सॉइल सैंपल लिया जाता है और मोस्टली जो, अ, लिया जाता है वो लिया जाता है 500 gram. Lowering of the bulk density of a soil indicate, जो, अ, बल्क डेंसिटी अगर कम हो रही है तो वो क्या इंडिकेट करती है कि फिजिकल प्रॉपर्टी बेटर है। पीपीएम परसेंट अपॉन 10,000 और पीपीएम इक्वल टू, जब एक पीपीएम किसके इक्वल होता है? 1 मिलीग्राम या फिर 0.001%। Red soil are found in, red soil पाई जाती है तमिलनाडु में। The element required for seed formation, seed formation के लिए कौन सा एलिमेंट रिक्वायर्ड होता है? फास्फोरस। ऑक्सीडेशन मीन्स होता है ऑक्सीजन का एड होना और इलेक्ट्रॉन का लॉस होना। वही रिडक्शन का मीन्स क्या होता है? एच टू का एड होना और ओ टू और का रिमूव होना और इलेक्ट्रॉन का गेन होना, मतलब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक दूसरे के अपोजिट है। On the number of basis population of microbes in normal soil is, number के बेसिस हम देखें पॉपुलेशन, अ, नॉर्मल सॉइल में माइक्रोब्स की सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया पाया जाता है, फिर एक्टिनोमाइसिटीज और फिर फंगाई। और अगर हम वेट के बेसिस पे देखेंगे तो सबसे ज़्यादा फंगाई पाई जाती है। The first antibiotic penicillin was discovered, penicillin जो है वो फर्स्ट डिस्कवर्ड किया गया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा 1929 में। Oldest method of breeding for improving variety is, जो इम्प्रूविंग वेराइटी डेवलप करने की सबसे ओल्डेस्ट मेथड है वो है selection. Zinc deficit in produce in calcareous soil, calcareous soil में जिंक डेफिशिएंसी पाई जाती है। In weed infested pond mostly fishes are suddenly die due to, अगर क्या है कि पॉन्ड में वीड का इन्फेस्टेशन ज़्यादा हो जाएगा, वहाँ पे ज़्यादा वीड की मात्रा बढ़ जाएगी तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, जिससे क्या होगा, फिश डाई हो जाएगी। Due to water logging the availability of which nutrient increase in rice field, rice field में वाटर लॉगिंग की वजह से मैग्नीज की मात्रा बढ़ जाती है। Bulk density of sub soil higher as compare to surface soil, surface soil की तुलना में जो सब सॉइल होती है उसकी बल्क डेंसिटी हायर होती है। एक्टिव एसिडिटी कहा जाता है, it is due to presence of, uh, hydrogen and aluminium ion in soil solution. Active acidity किसकी वजह से? हाइड्रोजन और एल्यूमिनियम आयन की प्रेजेंस की वजह से। Soil texture is an inherent property of soil, it can not be change. जो सॉइल टेक्सचर एक इनहेरेंट प्रॉपर्टी है, मतलब ये कहीं भी चेंज नहीं होती है। Provision of adequate drainage is the basic principle in reclamation of saline and alkaline soil. अगर प्रॉपर ड्रेनेज होगा तो हम सेलाइन और एल्कलाइन सॉइल का सही टिट-, अ, रिक्लेमेशन कर सकते हैं, मतलब उनमें सुधार कर सकते हैं पर्याप्त ड्रेनेज करके।
Develop soil with no diagnostic horizon. Alluvial soil क्या है, सबसे बाद में बनी हुई सॉइल है, अभी अभी रिसेंट में बनी हुई सॉइल है, इसमें कोई भी डायग्नोस्टिक होरिजन नहीं पाया जाता है। रेड सॉइल बेस्ट सुटेबल होती है एग्रीकल्चर के लिए। Many pedon within defined limit is called a soil series that is basic unit of soil classification. बहुत सारे पेडोन मिलकर क्या होते हैं, सॉइल सीरीज बनाते हैं और ये एक बेसिक यूनिट है सॉइल क्लासिफिकेशन की। Chisel plough are also use to break hard pan of soil even at sixty seventy centimetre deep. जो चीजल प्लाउ होता है क्या करता है, हार्ड पेन को ब्रेक करता है, साठ से सत्तर सेंटीमीटर डीप तक ये ब्रेक कर सकता है। General plough are use for primary tillage and harrow for secondary. Primary tillage में यूज किया जाता है प्लाउ को और सेकेंडरी टिलेज में मोस्टली यूज किया जाता है हेरो को। इन जीरो टिलेज, जीरो टिलेज क्या होता है कि जिसमें प्राइमरी टिलेज को कम्प्लीटली अवॉइड किया जाता है और सेकेंडरी टिलेज सिर्फ सीड बेड प्रिपरेशन के लिए रूट जोन में ही अप्लाई किया जाता है। सॉइल इरोजन, सॉइल इरोजन मतलब क्या होता है, detachment and transport of soil particle by water या विंड is known as water या विंड के द्वारा, पानी या हवा के द्वारा सॉइल का, अ, जो अपने, अ, पार्टिकल्स हैं उन्हें डिटैचमेंट होना और एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाना क्या कहलाता है, soil erosion. Portion of capillary water lying between field capacity to wilting coefficient is known as available water. Capillary water क्या होता है, फील्ड कैपेसिटी से विल्टिंग कोफिशिएंट के बीच में पाया जाता है, उसे अवेलेबल वाटर कहा जाता है। Tillage is the mechanical manipulation of soil for loosening the surface crust and bring about favourable condition for the germination of seed. Tillage क्या है, एक मैकेनिकल मैनिपुलेशन है जो सॉइल की सरफेस क्रस्ट है उसको क्या करता है, लूज करता है और सीड के जर्मिनेशन के लिए फेवरेबल कंडीशन प्रदान करता है। Tilth is the physical condition of soil in relation to plant growth. तो हम देखिए स्टेज ऑफ विंड इरोजन, तो ये तीन टाइप की होती है, साल्टेशन, सस्पेंशन और सरफेस क्रीप। साल्टेशन जो होता है उसमें पिचहत्तर परसेंट विंड का इरोजन होता है, सस्पेंशन और सरफेस क्रीप। सरफेस क्रीप में क्या होता है, बड़े पार्टिकल होते हैं जो क्या होते हैं, सरफेस पर लुढ़कते रहते हैं। Stage of water erosion, water erosion की स्पेस है स्प्लैश, सीट, रील, गली। स्प्लैश में क्या होता है, जैसे पानी उसमें गिरता है तो बूंद जो सॉइल का पार्टिकल होता है वो उछल के एक स्थान दूसरे में जाता है। सीट में क्या होता है ये पता नहीं चलता है, लेकिन सॉइल की एक पूरी परत की परत इसमें बहकर एक स्थान दूसरे में चली जाती है, नदियों में जाके मिल जाती है। रील में क्या होता है, छोटी छोटी सी इसमें नालियाँ बनने लगती हैं और गली में जो रील है वो बड़ा रूप लेके गली बन जाती है, इसमें बड़ी बड़ी नाली होती है, इसमें कल्टिवेशन करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। Total nitrogen content of soil ranges from less than 0.02% in subsoil to more than 2.5% in peat soil. जो नाइट्रोजन कंटेंट होता है वो सब सॉइल में लेस देन two point zero point zero two percent पाया जाता है और पीट सॉइल में 2.5% पाया जाता है।
वाराबंदी, rotational supply of water in canal irrigated area. Canal irrigated area में वाटर का जो रोटेशनल सप्लाई होता है उसे बोलते हैं वाराबंदी। केबेज बोरॉन टॉक्सिसिटी के लिए हाईली सेंसिटिव होता है। अगर लेस देन 0.33 ppm boron है तब तो वो सुटेबल है, लेकिन इससे ज़्यादा हुआ तो केबेज में नुकसान हो जाएगा। Most common urease inhibitor commercially available is Agrotain और NBPT, nitrogen seven India, recently ATS, ammonium thiosulphate as a urease inhibitor. Most commonly use urease inhibitor कौन कौन से हैं? एग्रोटेन है, एनबीपीटी और अभी रिसेंटली अमोनियम थायोसल्फेट भी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं H two P O four negative is greatest absorb at acidic P H. अगर एसिडिक पी एच है 6.5 या उससे कम तो वहाँ पे जो एब्जॉर्ब किया जाता है वो H two P O four negative रूप में फास्फोरस को एब्जॉर्ब किया जाता है। और अगर पी एच स्लाइटली एल्कलाइन है तो वहाँ पे P O four three negative के रूप में। और सबसे ज़्यादा जो, जो अपटेक है H P O four two negative का वो मच स्लोवर होता है H two P O four negative की तुलना में। चिलेट, चिलेट क्या है? Organic compound with combine iron, manganese, copper, zinc. E D T A इसका एग्जाम्पल है। ये slow release micro organic fertiliser है। Pedal fur, an absolute term used for a group of soil with an accumulation of sesquioxide in lower part of solum. Solum के लोअर पार्ट में सेक्सी ऑक्साइड का एक्यूमुलेशन क्या कहता है? पेडल फर कहता है। Absorption, gathering of molecules on a surface, surface में मॉलिक्यूल्स का इकट्ठा होना क्या कहलाता है? Adsorption. Sun hemp, Crotalaria juncea, best suited crop for green manuring. It accumulate higher amount of nitrogen 134 kilogram per hectare followed by ढेचा। Sun hemp जो है most suitable green manuring crop है, ये, अम, एक सौ चौंतीस kilogram per hectare nitrogen accumulate करती है और इसके बाद में ढेंचा करता है सजबानिया एक्यूलेटा। जो सजबानिया रोस्ट्राटा होता है उसके स्टेम में, स्टेम और रूट दोनों में नोड्यूल्स पाए जाते हैं। ये एरियल नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करता है। Foliar spraying is useful in apply small quantity of fertiliser. Foliar spray होता है वो उसमें क्या करते हैं कि जो माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं उनका स्मॉल क्वांटिटी में यूज किया जाता है फोलियर स्प्रे के लिए। Organic matter is the major source of nitrogen, phosphorus and sulphur. जो ऑर्गेनिक मैटर होता है उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस पाया जाता है 5 से 60% और सल्फर 80% पाया जाता है, बेस्ट सोर्स है। टेम्परेचर होता है सरफेस सॉइल का ऑलवेज हायर होता है एटमॉस्फेयर की तुलना में। For each unit increase in pH the concentration of manganese iron decrease by 100 fold. Ideal NPK ratio जो अपना सीरियल्स होता है उसके लिए आइडियल एनपीके रेशियो है four is to two is to one और पल्सेस क्रॉप के लिए आता है one is to two is to one. Most widely occurring clay mineral in soil is, most widely occurring clay mineral कौन सा है? Kaolinite. Underground reservoir are usually found in porous rock formation called aquifer.
The fertilizer prepared with rhizobium culture is known as nitrogen. Nip gene is responsible. Alkali soil जो होता है उसका ई एस पी होता है ग्रेटर देन 15, ई सी होता है लेस देन 4 और जो पी एच होता है वो ग्रेटर देन 8.5 होता है। ये सब सोडिक या ओसर सोइल के नाम से भी जाना जाता है। मोस्टली प्लांट जो है वो माइक्रोन्यूट्रिएंट को रेड्यूस फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, F E two positive, M N two positive etcetera. A unit change in pH represent a 10-fold change in H positive and OH negative activity. Substance added to soil for the improvement of their condition known as amendment. Amendment क्या होते हैं कि इनको अगर सोइल में ऐड किया जाता है तो सोइल का इम्प्रूवमेंट हो जाता है। The book nature and property of soil लिखी गई थी एन सी ब्रेडी के द्वारा। Fertilizer which is most concentrate use for nutrient supply to crop is. Most concentrate nutrient सबसे नाइट्रोजन किसमें पाया जाता है? एनहाइड्रस अमोनिया में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है 82%। Complementary reaction between intercrop, intercrops के आपस में जो कम्प्लीमेंट्री रिएक्शन होती है उसे बोलते हैं annidation. Sandy soil have higher bulk density than clay soil. Clay soil की तुलना में सैंडी सॉइल की बल्क डेंसिटी हायर होती है। ग्रीन लीफ मैन्योरिंग क्रॉप, जो ग्रीन मैन्योरिंग क्रॉप के एग्जाम्पल है ग्लिसरीडिया एक्यूलाटा, पोंगोमिया पिन्नाटा, आइपोमिया कॉर्निया। और ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स कौन सी है? क्रोटोलेरिया जंसिया सनहेम, सस्बानिया एक्यूलाटा ढेंचा और cowpea. Silt stage of water erosion most dangerous because it did not notice by farmer. Seat में क्या होती है कि पूरी की पूरी परत बह के चली जाती है और फार्मर को पता भी नहीं चलता है, इसलिए मोस्ट डेंजरस जो भी फर्टिलाइजर सॉइल, फर्टाइल, फर्टाइल सॉइल की जो सीट स्टेज है वाटर की वो मोस्ट डेंजरस होती है फार्मर के लिए, क्योंकि इसमें क्या होता है कि पूरी की पूरी एक सॉइल की फर्टाइल जो परत होती है वो बह कर चले जाती है और इसके बारे में फार्मर को पता भी नहीं चलता है, उसकी पूरी जो न्यूट्रिएंट वगैरह वो सब बह के दूसरी जगह चले जाते हैं। प्लांट जियोमेट्री जो होता है वो शेप ऑफ प्लांट को रिफर करता है और crop geometry refer to the shape of space available for individual plant. Muck soil क्या होती है, इसमें हाईली डिकम्पोज ऑर्गेनिक, अ, मैटर पाया जाता है और पीट सॉइल में पार्शली डिकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर पाया जाता है। इसमें एक्सेसिव मॉइस्चर कंटेंट कंडीशन हो पाई जाती है। इस पीट सॉइल का जो पीएच होता है वो 3.9 से कम होता है या 3.9 के लगभग होता है। इसलिए पेडी, पेडी की कल्टीवेशन के लिए सुटेबल होती है। पेडी का पीएच कितना रहता है, 4 से 6 रहता है, इसलिए 3.9 अगर पीएच है तो वहाँ पे पे-, पेडी को लगा सकते हैं। Secondary clay mineral, a mineral that has been found, formed as a result of subsequent change in rock is known as secondary mineral. Secondary mineral का एग्जाम्पल है केओलिनाइट, मोंटमोलिनाइट, इलाइट और जिप्सम। नेक्स्ट हम बात करें यूनिट फर्स्ट की। सॉइल वर्ड है वो लैटिन वर्ड सोलम से लिया गया है जिसका मीन्स होता है फ्लोर या फर्श। डेफिनेशन ऑफ सॉइल की बात करें, the soil is a dynamic natural body. जो सॉइल है वो एक डायनामिक नेचुरल बॉडी है। इसमें 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर पाया जाता है जो मिनरल और ऑर्गेनिक मैटर का कंपोज्ड होती है।
As well as living forms in which plant grow, और लिविंग फॉर्म्स फॉर्म्स होता है जिसमें प्लांट को ग्रो किया जाता है। इडेफोलॉजी, जो सोइल है वो दो है, इडेफोलॉजी और पेडोलॉजी में इसका, अ, जो, अ, स्टडी की जाती है। इडेफोलॉजी क्या है कि it is the study of various property of soil in relation to growth, nutrition and yield of crop. जो प्लांट है उसकी ग्रोथ, न्यूट्रिशन और यील्ड ऑफ क्रॉप के रि-, और रिलेशन के साथ सॉइल की अगर स्टडी की जाती है तो उसको बोलते हैं अपन इडेफोलॉजी। इडेफोलॉजी एक ग्रीक वर्ड है जो इडेफोस और लोगस से मिलकर बना है। इडेफोस का मीन होता है सॉइल और लोगस का मतलब होता है discourse. According to edaphology soil is natural habitat for plant. Edaphology के अकॉर्डिंग जो सॉइल है वो प्लांट के लिए नेचुरल हैबिटेट है। पेडोलॉजी, पेडोलॉजी क्या होता है? पेडोलॉजी में स्टडी की जाती है origin, classification and description of soil. Soil का ओरिजिन क्या है, उसका क्लासिफिकेशन क्या है और डिस्क्रिप्शन के सॉइल के बारे में डिटेल जा-, स्टडी की जाती है पेडोलॉजी के अंदर। और प्लांट के साथ रिलेशन से बात करेंगे तो इडेफोलॉजी और सॉइल के ओरिजिन की हम बात करेंगे तो पेडोलॉजी में स्टडी की जाती है। पेडोलॉजी भी ग्रीक वर्ड से लिया गया है, ये भी दो वर्ड से मिलकर बना है, पेडोन और लोगस। पेडोन का मतलब होता है सॉइल और लोगस का मतलब स्टडी, मतलब सॉइल की स्टडी क्या कराती है pedology. Father of soil science and pedology है V V Dokuchaev. According to pedology, pedology के अकॉर्डिंग सॉइल क्या है, एक नेचुरल बॉडी है। अब हम बात करें टाइप्स ऑफ रॉक्स की, तो रॉक्स तीन टाइप की होती है, इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक। जो इग्नियस रॉक है उसके एग्जाम्पल है ग्रेनाइट और basalt. Sedimentary rock igneous rock से ही बनी होती है, ये है limestone, sandstone and dolomite इसका एग्जाम्पल। और मेटामॉर्फिक रॉक क्या होती है, रूपांतरित चट्टान होती है, इग्नियस और सेडिमेंट्री का ही एक रूपांतरित रूप होता है। ग्नीस, मार्बल, क्वार्ट्ज, स्लेट। जो ग्रीन ग्नीस होता है वो इग्नियस रॉक ग्रेनाइट से मिलकर बना होता है, मार्बल सेडिमेंट्री रॉक लाइमस्टोन से बनकर बना है, क्वार्ट्ज सैंडस्टोन से मिलकर बना है, स्लेट जो है वो सेल से मिलकर बना है। मेटामॉर्फिक रॉक हम देखते हैं किससे डिराइव हुई है, ये देखिए ग्नीस हुई है ग्रेनाइट से, मार्बल लाइमस्टोन से, क्वार्ट्ज सैंडस्टोन से और स्लेट बना है सेल से। अर्थ मिनरल, अर्थ मिनरल की हम बात करेंगे, इसमें क्वार्ट्ज पाया जाता है। क्वार्ट्ज का फॉर्मूला क्या है, इसे सिलिका या एस आई ओ टू कहा जाता है। ये सैंडिफिकेशन जो होता है उसका चीफ, चीफ कंस्टिट्यूट होता है। ये अर्थ क्रस्ट में थर्टी सिक्स परसेंट पाया जाता है। Rock containing free silica in abundance which is not, uh, combined with bases are called acid rock. In granite quartz in present in a pure form as a prominent constituent. Granite में जो, uh, क्वार्ट्ज होता है प्योर फॉर्म में प्रेजेंट होता है। In basic, uh, rock like basalt contain only a little if, uh, any of free silica. Feldspar की हम बात करें, इसका फॉर्मूला है K two O A L O three six S I O. सबसे ज़्यादा अर्थ क्रस्ट में फेल्सपार ही पाया जाता है, ये 48% लगभग पाया जाता है अर्थ क्रस्ट में। Feldspar weather easily and give rise to clay and hydrogen. Feldspar जो होता है वो इजीली वेदर हो जाता है।
माइकास, माइकास क्या होता है, ये 10% पाया जाता है अर्थ क्रस्ट में। ये दो टाइप का होता है, पोटास माइका और magnesium mica, magnesium mica. White mica more resistant होता है वेदरिंग के ब्लैक माइका की तुलना में। वेदरिंग के लिए मोर रेजिस्टेंट है व्हाइट माइका ब्लैक माइका की तुलना में। Micas are more resistant to weathering than feldspar and other silicate. Other silicate और फेल्सपार की तुलना में माइका मोर रेजिस्टेंट होता है वेदरिंग के लिए। माइका 10% पाया जाता है अर्थ क्रस्ट में। दो टाइप का है, पोटास और मैग्नीशियम माइका। पोटास माइका को व्हाइट माइका भी कहा जाता है और मस्कोवाइट माइका भी कहा जाता है। ये क्लियर और ट्रांसपेरेंट होता है। मैग्नीशियम माइका को बायोटिक ब्लैक माइका कहा जाता है। अब हम बात करेंगे सॉइल फॉर्मेशन की। तो सॉइल का फॉर्मेशन होता है weathering of rocks and mineral. Mineral की, अ, वेदरिंग और, अ, रॉक्स के वेदरिंग के द्वारा क्या होता है, सॉइल का फॉर्मेशन होता है। ये छोटे छोटे चट्टानें होती है, छोटे टुकड़ों में टूट के क्या बनाती है, सॉइल। सॉइल फॉर्मेशन एक बहुत ही स्लो प्रोसेस है। एक इंच टॉप सॉइल को बनने में लगभग 200 से 1000 साल लग जाते हैं। जोफे के अकॉर्डिंग क्या है, Joffe identifies two kind of soil formers, passive and active. जो जोफे, अ, साइंटिस्ट थे उन्होंने सॉइल फॉर्मर के दो, अ, फैक्टर बताए हैं, पैसिव और active factor. Formation of soil is determined with the relative influence of this factor. Passive factor, passive factor क्या है, parent material is it unconsolidated mass from which the solum develop. Passive factor में आते हैं अपने parent material, relief topography, time और age of land. Parent material क्या कि जैसे सॉइल बनी होती है। एक्टिव फैक्टर में है क्लाइमेट और organism, biospheres. According to H Jenne, H Jenne के अकॉर्डिंग हम देखेंगे soil formation. The fundamental equation of soil forming factor is, इसकी हम ट्रिक देखें, क्लोरोप्ट है, इसमें देखें जो फॉर्मूला होता है S is equal to F C L O R P T. S का फुल फॉर्म है soil forming factor, F denote करता है यहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स, सी एल बताता है क्लाइमेट, ओ बताता है ऑर्गेनिज्म, आर है रिलीफ या टोपोग्राफी, पी पेरेंट मटेरियल और T time. Soil profile, soil profile क्या होती है, एक वर्टिकल सेक्शन होता है। वर्टिकल सेक्शन कैसे कि ऐसे इसमें होरिजन बने होते हैं अलग अलग, ओ ए बी सी आर। ये वर्टिकल सेक्शन होता है soil through all its horizon and extending into parent material and individual layer are regarded as horizon. जो इंडिविजुअल लेयर होती है उसे क्या बोलते हैं, होरिजन। जो होरिजन होते हैं ओ होरिजन, ए होरिजन, बी और सी होरिजन पाए जाते हैं। ओ होरिजन की हम सबसे पहले बात करें तो ये एक ऑर्गेनिक होरिजन है जो मिनरल सॉइल में प्रेजेंट होता है। ये जनरली फॉरेस्ट सॉइल में पाया जाता है। Such O horizon is visible in virgin soil. जो वर्जिन सॉइल होती है जहाँ पर कल्टीवेशन नहीं है वहाँ पे ओ होरिजन पाया जाता है और एरेबल सॉइल में यह अब्सेंट होता है। ए होरिजन, इसे इलुवियल होरिजन भी कहा जाता है। ये टॉप मोस्ट मिनरल होरिजन है, मतलब जो भी अपना होरिजन है उनमें top most mineral horizon A horizon है। Containing mixture of organic matter which tend impart a darker colour than that of the lower horizon. इस जोन जो होता है इसे वॉशिंग आउट होता है, इसमें मैक्सिमम लीचिंग इसी के द्वारा होती है, न्यूट्रिएंट का मोबिलाइजेशन होता है इसके द्वारा और मोबिलाइज होकर वो बी होरिजन में चले जाते हैं। A horizon having sub horizon, A horizon में तीन सब होरिजन पाए जाते हैं, A one horizon, A two horizon और ए बी या ए थ्री होरिजन।
जो ए वन होरिजन है ये upper most mineral soil horizon होता है, ये ऑर्गेनिक मैटर में रिच होता है। ए टू होरिजन ये इल्यूवेशन ऑफ क्ले होता है, यहाँ पे आयरन एल्यूमिनियम ऑक्साइड का इल्यूवेशन हो जाता है, मतलब बह-, बहने लग जाते हैं। और एक होरिजन से दूसरे होरिजन ई से ए बी में ट्रांस-, ट्रांजिशन हो जाता है होरिजन का ए बी होरिजन में। बी, बी को इलुवियल होरिजन के नाम से जाना जाता है। ये वॉशिंग इन होरिजन है, यहाँ पे जो, ए, जो न्यूट्रिएंट वगैरह है उनका यहाँ पे मैक्सिमम एक्यूमुलेशन होता है। मटेरियल सच आयरन और एल्यूमिनियम ऑक्साइड का सिलिकेट क्ले मिनरल यहाँ पे जाके जमा हो जाते हैं। Deposition of C S C O three, C S O four other salt in arid zone. Arid zone में C S C O three और C S C O four क्या हो जाता है, डिपोजिशन हो जाता है। जो horizon some time also referred as sub soil, it can not be cultivated by tillage operation. इसमें कोई भी टिलेज ऑपरेशन नहीं किया जा सकता है। C horizon, it is unconsolidated material underlying the solum. ये सोलम के नीचे पाया जाता है। सोलम किसे बोलते हैं? ए प्लस बी होरिजन को एक साथ सोलम कहा जाता है और A plus B plus C को एक साथ रिगोलिथ कहा जाता है। जो सी होरिजन है इसमें लिस्ट वेदरिंग होती है और calcium, magnesium carbonate and, and sedimentation का यहाँ पे क्या होता है, एक्यूमुलेशन होता है। अब हम बात करें मेजर कंपोनेंट ऑफ सॉइल, तो इसमें जो सॉइल है में मिनरल पाए जाते हैं 45% पाए जाते हैं, ऑर्गेनिक मैटर 5% और एयर स्पेस पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट पाया जाता है। मतलब टोटल क्या रहता है इसमें 50% का रहता है, जिसमें जो 45% रहते हैं वो मिनरल रहते हैं, 5% इसमें क्या आता है ऑर्गेनिक मैटर रहता है, और जो पच-, ए, बचता है 50% इसमें 25% में एयर और 25% में वाटर रहती है। प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल की हम बात करें, soil texture. Soil texture refers to the relative proportion of various type of soil particle. Soil texture क्या होता है, ये, अ, various type of soil particle जो उनका होता है उनका रिलेटिव प्रोपोर्शन होता है। It refers the size of soil particle. It basic property of soil, ये बेसिक प्रॉपर्टी सॉइल की है, ये चेंज नहीं होती है। In field condition soil texture is generally determined by field method. Field method के द्वारा सॉइल टेक्सचर को डिटरमाइन किया जाता है। Mechanical analysis of soil, it is the process of determine the amount of soil separate below 2 millimetre in diameter. It helps in determining soil texture classes. The international pipette and Boyken's hydrometer method are most common method for mechanical analysis of soil separate. Mechanical analysis soil separate का किसके द्वारा किया जाता है? इंटरनेशनल पिपेट मेथड और बॉयकन्स हाइड्रोमीटर मेथड के द्वारा। इंटरनेशनल पिपेट मेथड जो होती है वो सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन के प्रिंसिपल पर काम करती है। The texture class of soil is determined by triangular texture diagram. जो टेक्सचर क्लास होती है सॉइल की वो ट्राई-, ट्रायंगुलर टेक्सचर डायग्राम के द्वारा डिटरमाइन की जाती है। टेक्सचर क्लासेस हम देखें तो जो 12 टेक्सचर क्लासेस पाई जाती है जिसमें तीन मेन, अ, क्लासेस होती है, सैंड, सिल्ट एंड क्ले। जो सैंडी सॉइल होती है उसमें 85% ज़्यादा सैंड पाया जाता है। जो सिल्ट सॉइल होती है उसमें 80% सिल्ट पाया जाता है और क्ले सॉइल में मोर देन 40% क्ले पाया जाता है। क्ले सॉइल जो होती है उसमें हाईएस्ट पोर स्पेस होती है अदर की तुलना में। इसका जो ट्रायंगल है उसका टेक्सचर क्लास होता है वो इस प्रकार होता है। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल पार्टिकल। तो according to I A S S Indian soil science research के अकॉर्डिंग हम देखें ग्रेवल ग्रेटर देन टू पर टू होता है। कोड़ा से सैंड की साइज होती है पॉइंट टू से टू, फाइन सैंड की होती है जीरो पॉइंट जीरो टू से जीरो पॉइंट टू, सिल्ट की होती है जीरो पॉइंट जीरो टू से जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू और क्ले पार्टिकल सबसे छोटा होता है लेस देन जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू। अब हम बात करें लोमी सॉइल की। Loamy soil is the best for agriculture production. जो लोमी सॉइल होती है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए बेस्ट होती है, specially sandy loam soil, because they retain more water and nutrient than sandy soil and have better drainage, aeration and tillage property than clay soil. ये बेस्ट क्यों होती है? क्योंकि इसमें वाटर और न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करने की जो कैपेबिलिटी होती है वो, अ, सैंडी सॉइल की तुलना में ज़्यादा होती है और ड्रेनेज, एरेशन और टिलेज प्रॉपर्टी के लिए सबसे बेस्ट जो होती है कि क्ले सॉइल की तुलना में ये बेटर होती है। ये मोस्ट ऑफ द क्रॉप के लिए सुटेबल होती है। हैवी सॉइल क्या होती है? This clay soil imparts cohesion and stickiness and fine texture the soil and induce resistant to the passage of implement. ये क्या होता है कि यहाँ जो इम्प्लीमेंट अपन इसमें अप्लाई करते हैं उसको रेजिस्टेंट करता है। ये क्या होती है? कोहेजन और स्टिकनेस में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, फाइन टेक्सचर होता है। In other word it make the soil heavy. This soil are suitable for cotton, rice, sorghum. Rice, cotton और सोरगम के लिए सुटेबल होती है हैवी सॉइल। अब बात करते हैं लाइट सॉइल की। In comparison to clay soil, sandy soil offer little resistant to implement and called light soil. Light soil होती है वो क्ले सॉइल की तुलना में सैंडी सॉइल जो होती है लिटिल रेजिस्टेंट दिखाती है इम्प्लीमेंट के लिए, इसको लाइट सॉइल कहा जाता है। लाइट सॉइल सुटेबल होती है groundnut, potato, tobacco and legumes के लिए। Hence the term heavy and light refer to degree of resistance offered by soil to process of implement. जो टर्म हैवी और लाइट सॉइल हमने दिया है वो रजिस्ट-, डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस के आधार पर दिया गया है कि वो इम-, जो इम्प्लीमेंट अपन, अ, इसमें सॉइल में चलाते हैं उनके प्रति कितना रेजिस्टेंट बताती है, उसके आधार पर इसको लाइट और सॉइल, अ, हैवी सॉइल कहा गया है। ये वेट के बेसिस पे नहीं है। क-, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि जो लाइट सॉइल है वो सो-, अ, हैवी सॉइल की तुलना में भी ज़्यादा वॉल्यूम होता है, उसका वेट ज़्यादा होता है। तो वेट के बेसिस पे नहीं, इसका जो डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस है उसके आधार पर इसको हैवी और लाइट सॉइल कहा है। नेक्स्ट हमारी सॉइल प्रॉपर्टी है soil structure. Refers to the arrangement और grouping of primary soil particle. जो सॉइल पार्टिकल है उनके अरेंजमेंट को क्या कहा जाता है? सॉइल स्ट्रक्चर कहा जाता है। और रिलेटिव प्रोपोर्शन को क्या कहा जाता है? सॉइल टेक्सचर। इसमें कौन कौन से soil structure, soil, sand, silt और क्ले का होता है। Aggregate into certain defined pattern is called soil structure. It refers to physical shape of the soil aggregate. ये क्या करता है? फिजिकल शेप दिखाता है सॉइल एग्रीगेट का। Soil structure can be change and altered by agronomic practice. Agronomic practice के द्वारा सॉइल स्ट्रक्चर को चेंज किया जा सकता है, जैसे प्लोइंग के द्वारा, कल्टीवेटिंग के द्वारा, ड्रेनेज, लाइमिंग एंड मैन्योरिंग के द्वारा। The primary particle sand, silt and clay usually occur grouped together in the form of aggregate. Natural aggregate को कहा जाता है पेट, और जो आर्टिफिशियल एग्रीगेट है उन्हें क्लोड कहा जाता है। ये क्या करते हैं कि टिलेज के द्वारा जो, अ, ह्यूमन के द्वारा जो आर्टिफिशियल टिल-, अ, कल्टिवेशन किया जाता है उसके द्वारा क्या होता है, आर्टिफिशियली बनते हैं ये। Classification of soil structure. Soil structures को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है।
टाइप, क्लास और ग्रेड। जो टाइप है वो shape of form and arrangement pattern of pad होता है, क्लास साइज ऑफ पेड होती है और grade degree of distinctness of pad. Type of soil structure की हम बात करें तो ये four principal form of soil structure, plate like या प्लेटी स्ट्रक्चर। जो प्लेटी स्ट्रक्चर होता है हॉरिजॉन्टल एक्सिस और dimension larger than the vertical axis. Vertical axis की तुलना में जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होता है वो लार्जर होता है। When the unit या layer are thick they are called platy. जो इसके लेयर्स होती है वो थिक होती है तो इसे प्लेटी कहा जाता है, अगर थिन है तो इसे लेमिनार कहा जाएगा। Platy structure is more notable in the surface layer of virgin soil but may be present in the sub soil. Platy soil सबसे ज्यादा कहाँ नोटिस की जाती है? वर्जिन सॉइल में, पर ये सब सॉइल में भी प्रेजेंट होती है। This type is inherent, inherited from the parent material specially by the action of water और आइस। सेकेंड है अपना prism like. The vertical axis is more develop than horizontal giving a pillar like shape. जो इसका वर्टिकल एक्सिस होता है वो हॉरिजॉन्टल की तुलना में ज़्यादा डेवलप होता है। ये एक पिलर लाइक, uh, शेप रहता है इसका प्रिज्म लाइक का। Vary in length from 1 to 10 centimeter, commonly occur in subsoil horizon of arid and semi-arid region. Arid और semi-arid region के subsoil horizon में prism like, uh, जो स्ट्रक्चर पाया जाता है। When the tops are rounded, अगर जो प्रिज्म लाइक स्ट्रक्चर उसके टॉप राउंडेड है तो उसे कहा जाएगा कोल्यूमनार। है तो उसे कहा जाएगा कोल्यूमनार, और टॉप अगर फ्लैट प्लेन है तो उसे कहा जाता है प्रिज्मेटिक। नेक्स्ट है block like. All three dimension about the same size. इसमें जो तीनों डायमेंशन होते हैं सेम साइज के होते हैं। Irregularly six faced with their three dimension more और less equal. This type usually are confined to the subsoil. ये कहाँ कन्फाइन किया गया है? सब सॉइल में। And characteristic have much to do with soil drainage, aeration and root penetration. Spheroidal, sphere like, rounded aggregate और pad not more than 2 centimetre in diameter, often in loose condition the A horizon. ये होरिजन में पाया जाता है। इसका जो डायमीटर होता है, पेड जो होते हैं वो 2 सेंटीमीटर से कम डायमीटर होता है। This is specific to surface soil, particularly higher in organic matter, grassland soil. ये ग्रासलैंड सॉइल या ऑर्गेनिक मैटर में पाया जाता है। In this structure infiltration, percolation, aeration are not affected by wetting of soil. इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, वेटिंग ऑफ सॉइल को इन्फिल्ट्रेशन, पर्कोलेशन, एरेशन अफेक्ट नहीं करता है। इसको दो ग्रुप में बांटा, बांटा गया है, ग्रेन्युलर एंड, एंड क्रम्बी। जो ग्रेन्युलर होता है, the aggregate of this group are usually termed as granular which are relatively less porous. इसमें क्या होता है, जो पोरस होते हैं वो कम होते हैं। इसमें जो एक साइज को ग्रेन्युलर कहा जाता है, इसमें फाइन एग्रीगेट ऑफ सॉइल का पाया जाता है और ये क्रॉप कल्टीवेशन के लिए गुड होता है। Crumbly, when granules are specially porous known as crumbly. Specially porous होते हैं अगर ग्रेन्यूल्स, उसको बोलते हैं क्रम्बी। ये मोस्ट सुटेबल है कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप के लिए। Hence both granular and crumbly structure are most favourable for plant growth. Plant growth के लिए सबसे बेस्ट, uh, सुटेबल स्ट्रक्चर कौन कौन से, ग्रेन्युलर और क्रम्बी।
अब हम बात करें सॉइल क्लासेस की। Classes of soil structure in determined by size of ped is primary structure type of soil differently into 5 size classes. वो कौन कौन सी क्लासेस है? वेरी फाइन और वेरी थिन, फाइन और थिन, मीडियम, कोरासे और थिक, वेरी कोरासे और वेरी थिक। अब बात करें ग्रेडेड ऑफ सॉइल स्ट्रक्चर की। Graded indicate the degree of distinctness and durability of the individual ped. It is determined by the stability of aggregate. Aggregate की स्टेबिलिटी को डिटरमाइन करता है। Grade of structure is influenced by the moisture content of the soil. Grade also depend on organic matter texture. जो ग्रेड होती है वो ऑर्गेनिक मैटर और टेक्सचर पर डिपेंड करती है। नेक्स्ट हम बात करें factor affecting soil structure. Soil structure कौन कौन से फैक्टर अफेक्टिंग करते हैं? तो addition of organic matter increase the aggregation formation. अगर ऑर्गेनिक मैटर का एडिशन बढ़ेगा तो एग्रीगेट फॉर्मेशन भी इंक्रीज होगा। Intensive cultivation destroy the soil structure. Intensive cultivation जो होता है वो सॉइल स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देता है। For good soil structure tillage operation should be done at optimum moisture condition. जब पर्याप्त मॉइस्चर हो सॉइल में तभी टिलेज ऑपरेशन करना चाहिए, तभी उसका जो सॉइल स्ट्रक्चर है वो अच्छा रहेगा। Sodium ion destroy the soil structure due to deflocculation. Deflocculation के द्वारा सोडियम आयन क्या करते हैं, सॉइल स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और कैल्शियम आयन फ्लोक्यूलेशन के द्वारा सॉइल स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। Mostly grasses and legumes improve the granulation of soil. Soil की ग्रेनुलेशन को इंप्रूव करती है ग्रासेस और legumes. Root and root hairs help to develop crumbly soil structure. Crumbly soil structure के डेवलपमेंट को root and root hair help करती है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है सॉइल डेंसिटी। सॉइल डेंसिटी को मेजर किया जाता है पिक्नोमीटर के द्वारा। ये दो टाइप की होती है, पार्टिकल डेंसिटी और बल्क डेंसिटी। पार्टिकल डेंसिटी क्या है? The weight of an individual soil particle per unit volume is called particle density. Soil particle का पर यूनिट वॉल्यूम होता है उसको क्या बोलते हैं, पार्टिकल डेंसिटी कहते हैं। It is the density of the oven dried soil soil when air is excluded और excluding pore space. Particle density क्या है? Weight of soil solid upon volume of soil solid. Particle density जो मिनरल सॉइल है उसकी होती है 2.66 ग्राम पर centimetre cube. Particle density of organic soil 2.1 से 2.2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब और ऑर्गेनिक मैटर की पार्टिकल डेंसिटी होती है 1.1 टू 1.4 ग्राम क्यूबिक सेंटीमीटर। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि पार्टिकल डेंसिटी जो होती है उसको रियल या ट्रू डेंसिटी कहा जाता है। इसे रियल, ट्रू, ग्रेन और एब्सोल्यूट डेंसिटी कहा जाता है। इसमें जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, अगर ऑर्गेनिक मैटर ऐड करेंगे तो पार्टिकल डेंसिटी कम हो जाएगी और presence of heavy mineral increase the particle density. अगर मिनरल, हैवी मिनरल वहाँ पे पाए जाते हैं तो पार्टिकल डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी। In compare water has density of 1 gram पर क्यूबिक सेंटीमीटर। अब हम बात करें नेक्स्ट हमारी बल्क डेंसिटी, जिसे अपेरेंट डेंसिटी भी कहा जाता है। ये रेशियो होती है weight of oven dry soil to bulk volume including pore space, weight of oven dry soil upon volume of oven dry soil. It is also called the, uh, volume weight.
It is determined by multiplying particle density by the volume of solid 2.66 gram per cubic centimeter into 0.5 cubic centimeter is equal to 1.33 gram per centimeter. ये जो होती है बल्क डेंसिटी जनरली क्या होती है, पार्टिकल डेंसिटी की हाफ होती है। मतलब पार्टिकल डेंसिटी कितनी है देखी थी अपन जनरल सॉइल की 2.66 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर और बल्क डेंसिटी कितनी 1.33 ग्राम पर cubic centimetre. Bulk density mineral soil की कितनी होती है 1.33 ग्राम पर cubic centimetre. Coarse texture sandy soil की 1.4 to 1.75 gram cubic centimetre. Fine texture soil clay की 1.1 to 1.4 gram cubic centimetre. Organic matter को होती है 0.5 gram cubic centimetre. Compact sub soil की 2 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। सैंडी सॉइल की बल्क डेंसिटी हायर होती है क्ले सॉइल की तुलना में। अगर ऑर्गेनिक मैटर एडिट करेंगे हम सॉइल में तो बल्क डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। Compactness of soil increase bulk, जैसे जैसे कंपैक्टनेस बढ़ेगा सॉइल में सॉइल बल्क डेंसिटी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। Soil with large pore space lower the bulk density, अगर पोर स्पेस जो है वो लार्ज है तो बल्क डेंसिटी कम होगी। टिलेज ऑपरेशन क्या करता है, बल्क डेंसिटी को डिक्रीज करता है, लेकिन जो पडलिंग करते हैं हम वो एक्सेप्शन है टिलेज ऑपरेशन का जो बल्क डेंसिटी को बढ़ाता है। Thermal conductivity, thermal conductivity it is defined as amount of heat flowing in unit time through a unit cross section of soil. Thermal conductivity high होती है सैंडी सॉइल की compare to clay soil. Soil moisture content increase होगा तो thermal conductivity also increase. Thermal conductivity और बल्क डेंसिटी एक जैसी होती है। ऑर्गेनिक मैटर इंक्रीज होगा तो थर्मल कंडक्टिविटी डिक्रीज होगा। अ, अगर पोरोसिटी बढ़ेगी तो थर्मल कंडक्टिविटी कम होगी। टिलेज क्या करेगा, थर्मल कंडक्टिविटी को कम करता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है soil temperature. Diurnal variation in soil temperature. Dry soil का मॉइस्ट सॉइल की तुलना में टेम्परेचर ज़्यादा होता है, लूज सॉइल का टेम्परेचर कंपैक्ट सॉइल की तुलना में ज़्यादा होता है और डीप सॉइल का सॉइल टेम्परेचर सेलो सॉइल की तुलना में ज़्यादा होता है। Next property redox potential. Redox potential oxidise reduction potential of system, इसको डिनोट किया जाता है ई एच के द्वारा। इसकी मेजरेबल यूनिट है एम वी। और वेल ड्रेन्ड ऑक्सीडाइज सॉइल की जो रेडॉक्स पोटेंशियल होता है वो होता है 400 से 700 एम वी और वाटर लॉग रेड्यूस सॉइल का माइनस ढाई सौ से माइनस तीन सौ पचास M V. Next property soil plasticity. Soil plasticity is determined by an apparatus called as liquid limit device. जो सॉइल प्लास्टिसिटी है उसको लिक्विड लिमिट डिवाइस के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। सॉइल कंटेनिंग ग्रेटर देन 15% clay exhibit plasticity. Range of moisture content in soil which exhibit plasticity is known as plasticity index या लिमिट। प्लास्टिसिटी इंडेक्स दिया गया था अल्टरबर्ग के द्वारा 1911 में, उसी के उन्हीं के द्वारा लिमिट ऑफ सॉइल भी दिया गया था। प्लास्टिक लिमिट जो है दो टाइप की है, लोअर प्लास्टिक लिमिट और upper limit. Lower plastic limit में क्या होता है, lowest moisture content at which soil can be deform without cracking and is upper limit of moisture for tillage operation except rice. Upper limit और लिक्विड लिमिट क्या है, higher moisture content, liquid limit higher moisture content which destroy soil aggregate of moisture at which cease to be plastic. Soil plastic determined by apparatus liquid limit device.
अब हम बात करें नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी soil consistency. Resistance of soil at various moisture content at mechanical stress. Soil consistency क्या होती है कि मॉइस्चर कंटेंट की तुलना में जो मैकेनिकल स्ट्रेस उस क्या रेजिस्टेंस बताती है soil, moisture content to mechanical stress. Soil consistency का ऑर्डर क्या है? ड्राई सॉइल की सबसे ज़्यादा होती है, फिर मॉइस्ट सॉइल, फिर वेट सॉइल। वेट सॉइल में रेस रेजिस्टेंट पाया जाता है। ODR, oxygen diffusion ratio. Oxygen diffusion क्या होता है कि प्लांट की रूट में O2 का जो मूवमेंट होता है उसे कहा जाता है ODR। It measured by, ODR को मेजर किया जाता है प्लेटिनम वायर के द्वारा और इसकी यूनिट है ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट। रेंज ऑफ ओडीआर की हम बात करें क्रॉप के लिए 22.9 into ten to the power minus eight to thirty nine point five into ten to the power minus eight gram पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट। इसमें हम देखें सबसे ज़्यादा जो इरिगेटेड पी की, अ, ओडीआर पाया जाता है 39.5 ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट हाईएस्ट ओडीआर होता है और सबसे ज़्यादा लोवेस्ट होता है राइस का 22.1 into ten to the power minus eight gram पर centimetre square minute. Next property है सोइल कलर। सोइल कलर डिटरमिन किया जाता है मुंसेन कलर चार्ट के द्वारा। इसमें सोइल कलर तीन टाइप बताता है, ह्यू, वैल्यू और क्रोमा। जो ह्यू है वो डिनोट करता है डोमिनेंट स्पेक्ट्रल कलर, कि उसका कलर कैसा है, येलो डोमिनेंट है उसमें ही, रेड ब्लू डोमिनेंट है, ब्राउन डोमिनेंट है। वैल्यू जो है वो सोइल, जो सोइल का कलर है उसकी लाइटनेस और डार्कनेस को बताता है और क्रोमा डिनोट करता है कलर की प्यूरिटी को। स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक यूनिट हीट की यूनिट है कैलोरी पर ग्राम। वाटर की स्पेसिफिक हीट 1, सोइल की होती है 0.2, ऑर्गेनिक मैटर की होती है 0.5। सबसे ज़्यादा जो स्पेसिफिक हीट होती है सोइल की होती है, हर हीट गेन और loss by the soil is 5 time quicker than by the water. Water की तुलना में पा-, 5 टाइम जल्दी जो हीट गेन और लॉस हो जाता है सोइल में। स्पेसिफिक हीट ऑफ सोइल कितनी होती है 0.2 एंड स्पेसिफिक वाटर कितनी 1 कैलोरी पर ग्राम। अब हम बात करें नेक्स्ट प्रॉपर्टी है सोइल पोरोसिटी। सोइल पोरोसिटी को परसेंटेज में डिनोट किया जाता है। पोरोसिटी का फॉर्मूला है 100 minus bulk density upon particle density into 100, और या फिर हम बोल सकते हैं 1 minus B D upon P D into 100, एक ही बात है। पोरोसिटी की रेंज होती है 30 टू 60%। मीडियम टू फाइन, अ, टेक्सचर जो क्ले सॉइल है उसकी पोरोसिटी होती है 40 टू 60% और सैंडी सॉइल की 35 से 50%। Total number of pore micropore is found highest in clay soil. अगर माइक्रोपोर की हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा क्ले सॉइल में पाए जाते हैं और मैक्रोपोर लार्ज पोर की बात करेंगे सबसे ज़्यादा सैंडी सॉइल में पाए जाते हैं। ऑर्गेनिक मैटर का अगर एडिशन होगा तो पोरोसिटी इंक्रीज होगी। Cropping reduce the pore space then outcropped soil. Cropping क्या करता है, रिड्यूस करता है पोर स्पेस को। क्रम्बी और ग्रेनुलर सॉइल स्ट्रक्चर है more porosity than other soil structure. Other soil की, अ, तुलना में क्रम्बी और ग्रेनुलर जो स्ट्रक्चर है उनमें मोर पोरोसिटी पाई जाती है, इसीलिए क्या कहते हैं क्रॉप के कल्टीवेशन के लिए बेस्ट रहते हैं। आइडियल रेशियो हम देखें माइक्रो टू मैक्रोपोर होना चाहिए सॉइल का वन इज टू वन।
सिलिकेट मिनरल्स, सिलिकेट मिनरल की हम बात करेंगे ओलिविन। ओलिविन जो है फेरोमैग्नीशियम सिलिकेट है, F E M G whole twice S I O four. Two hydrate पाए जाते हैं इसमें, olivine are talc and serpentine is a hydrate silicate of magnesium. Next है टूरमेलाइन। टूरमेलाइन क्या है? It is boron aluminium silicate. ये क्या होता है? टूरमेलाइन बोरोन का सोर्स होता है। अब हम देखते हैं कि कुछ सिलिकेट जो प्लांट न्यूट्रिएंट के सोर्स होते हैं, जैसे फास्फोरस का सोर्स है एपेटाइट, पोटेशियम का है बायोटाइट और आर्थोक्लेस, मैग्नीशियम का है डोलोमाइट और ओलिविन, कैल्शियम का है एनोर्थाइट और डोलोमाइट, बोरोन प्राप्त किया जाता है टूरमेलाइन के द्वारा, मोलिब्डेनम ओलिविन और मैग्नीज का है पायरोल्यूसाइट। अब वेदरिंग के, अ, वेदरिंग के लिए मिनरल रेजिस्टेंस हम बताएँ, डिसेंडिंग सीक्वेंस में दिया है। सबसे ज़्यादा मिनरल रेजिस्टेंस होता है क्वार्ट्ज, मस्कोवाइट, फेल्सपार, फिर बायोटाइट, और सबसे ज़्यादा कम, सबसे कम रेजिस्टेंस पाई जाती है कैल्साइट में। कंपोजिशन ऑफ अर्थ क्रस्ट का हम देखें तो इसमें एलिमेंट और इसका कितना अमाउंट होता है। ऑक्सीजन पाया जाता है 46.6%, सिलिकॉन पाया जाता है 27.7, एल्यूमिनियम 8.1, फेरस 5%, कैल्शियम 3.6%, सोडियम पाया जाता है 2.8%, पोटेशियम 2.6%, मैग्नीशियम 2.1 और अदर पाए जाते हैं 0.8%। मतलब सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है इसमें? ऑक्सीजन 46.6%।
सिक्स परसेंट, मैग्नीशियम 2.1 और अदर पाए जाते हैं 0.8%। मतलब सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है इसमें? ऑक्सीजन 46.6%।